अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ, बिलकुल फ्री अब और नहीं जुन सकता मैं उन दोनों के बारे में, मेरे जख्मों पे नमक डालना बंद कीजिए और चले जाई यहां से नहीं, जिलाने का कोई फादा नहीं है, मैं तुमें छोड़के कही नहीं जाओंगी और अगर मैं चली गई ना, तो गजल अपने प्लान में काम्याब हो जाएगी और मैं इसा नहीं होने दूगी कियासा प्लान? वही प्लान जो हैदर भाई और गजल ने मिलके बनाया है, उसकी बात कर रहे हैं आप नहीं, रोहान और वह साजिश करने वाली गजल है यह अब क्या बोल रहे है बाभी, मुझे ने समझ में आरा कुछ भी श्रुहान गजल दीमग की तरह इस घर की बुनियाद को कम्जोर करना जाती है वह इस घर में सरफ दो मकसद से आही है एला इस घर को बर्बाद करने के लिए और दूसरा मेरे हैदर से निकाह करने के लिए श्रुहान गजल ने तुमसे कभी मुहापत की ने रहे है है वह एदर को पाना जाती है और इसलिए उसने तुमें बस एक महरा बनाया शरुवात से ही वह हम सब को धोका देते हारी है पहले उसने मुझ से दोस्ती की और उसके बाद इस घर में कुछ कई उसके बाद इसने अपना जजबाती ड्रावा की और अम्मी की हमदर्दी चीत ली अल्ला मिया ने मुझे ये बेटी सालो बाती है इसलिए सालो से तुम सब को जो लाड प्यार मिलता है ना वो अब सब एक साथ मैं गजल को देने वाली हूँ इसलिए खबरदार आज के बाद किसी ने गजल को रुलाया तो और उसके अब की हमदर्दी चीत ली और हैदर को अपना तरफदात बना लिया मैं बादार करता हूँ आज के बाद इस खालान में तुम पेको लंगली बेने उठाए उसके पहसान करो, खरुप जाओ जब उसके पता चाला कि तुम उसे महबबत करते हैं तो तुम्हारी महबबत का वे इस्तमाल किया वरना वो तो उसी दिन निका ली जाती जिस दिन उसने अलताफ के उपर इज़ाया और उसे फसानी की कोशिश की थी तो उसके बाद उसने घर में दुबारा कातम जवाने के लिए तुम्हारी महबबत का सहारा लिया बेश्चक मुझे इस घर से बाहर निकाल दीजे लेकिन एक बद पूछ तो लीजे कि मैंने अलताफ के साथ जो कुछ भी किया क्यों किया कोई कुछ निग जाना चाहता है तुम्हारी लिए किया रोहान मेरे मैं तुमसे प्यार करती हूँ ये लोग मझे घर से बाहर तो निकाल देंगे रोहान लेकिन तुम्हे मेरे दिल से बाहर नहीं निकाल सकते रोहान